Pressure in fluid, fluid कहने से हम लोग क्या समझेंगे, ये फ्लूइड क्या होता है, इसको पहले हम लोग समझ लेते हैं। Those materials whose molecules move freely past one another are called fluid. माने वो मटेरियल जो फ्लो करते हैं उसे हम फ्लूइड कहते हैं। जैसे लिक्विड और गैस फ्लो करते हैं, इसलिए लिक्विड और गैस को हम लोग फ्लूइड कहेंगे। फ्लूइड के pressure को समझने के लिए एक जार लेते हैं। जार के अंदर एक लिक्विड, मान लिया कि पानी भरा है, और ये पानी जो जार के अंदर है उसका हाइट मान लिया एच है, height of the water in the jar H, और ये पानी का डेंसिटी को हम लोग रो मान लेते हैं, और ये जार जो है इसका बॉटम का क्रॉस सेक्शन एरिया जो है उसको हम लोग ए मान लेते हैं। तो हमको यहाँ ये मालूम करना है कि ये जार के बेस एरिया जिसको हमने ए माना है, इस पर लिक्विड के लिक्विड के हाइट की वजह से या पूरे लिक्विड की वजह से कितना pressure एग्जर्ट हो रहा है, इस pressure को हमको मालूम करना है। हम जानते हैं कि pressure का फॉर्मूला होता है perpendicular force by unit area. ये लिक्विड जो जार के अंदर बॉटम में जार के pressure क्रिएट कर रहा है, इसका वजह क्या है? इसकी वजह सिंपल सा बात है कि लिक्विड का वेट है। लिक्विड का वेट जो है वो उसको बॉटम की तरफ pressure डाल रहा है जार के अंदर। तो ये वेट जो है, हम जानते हैं कि वेट का मतलब होता है कि mass acceleration due to gravity, माने लिक्विड का ये जो मास है और इस रीजन में जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है जहाँ पे लिक्विड रखा है, इसका मल्टीपल होता है वेट। तो यहाँ से हम लोग मास का वैल्यू निकालेंगे, मास की कीमत मालूम करेंगे। हम जानते हैं कि डेंसिटी मालूम करने के लिए मास बाय वॉल्यूम का फॉर्मूला यूज़ करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे मास मालूम करने के लिए mass equal to density into volume का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। इसके बाद डेंसिटी की जगह पे रो बैठाएंगे, क्योंकि हमने लिक्विड का डेंसिटी को रो माना है। अब वॉल्यूम की जगह पर क्रॉस सेक्शन एरिया को ए माना है और लिक्विड का हाइट जो लिक्विड जार के अंदर है उसको एच माना है। तो वॉल्यूम जो हो जाएगा cross section area A into H, तो वॉल्यूम की जगह पर हम ए एच लिखेंगे। मास की इस वैल्यू को जो rho into A into H मालूम किया हमने, उसको वेट में बैठाएंगे तो weight equal to rho into A into H into G मालूम होगा। और ये वेट दरअसल वो फोर्स है जो लिक्विड बॉटम में क्रिएट कर रहा है जार के अंदर। तो वेट का जो वैल्यू है उसको हम लोग pressure equal to force per unit area में फोर्स की जगह पर ये वेट का वैल्यू को बैठाएंगे और उसके बाद कैलकुलेशन करने के बाद हम लोग लिक्विड के pressure को मालूम कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिक्विड का pressure जो हमारा निकला है वो rho multiply height of the liquid multiply acceleration due to gravity.
अगर आप मान लिए, मान ले कि पॉइंट एक्स इस यहाँ पे है, इस लिक्विड के अंदर, इस पॉइंट एक्स से ऊपर का हाइट जो है एच वन है, तो इस पॉइंट पर pressure कितना होगा अगर इसको मालूम करें तो कैसे मालूम करेंगे। देखिए पॉइंट एक्स को अगर शामिल करके एरिया मान लें इसको, तो इस एरिया पर जो pressure होगा वो होगा H one rho into g.